करेंड्यबों हेलो फ्रेंड्स, एहर doоль फिर से एक नए ऐपिसोड के साथ, एक नए गेस के साथ, आज जू हमारी फ्रेंड में उन्हें कुसी इंट्रो के सि जूर्त नहीं है, क्योंकि वह बहुती सक्षम्षम है अपने आप में प्यार में चुमून है तोस्ती में सुकून है नहीं वह अनुश्का शर्मा यह अनुबीर कपूर नहीं है बड़ों का अंदास बहुत निराला है वह बोलती है तो बहुत अच्छा बोलती है के अलावा उन्हें में फन एलिमेंट उनकी स्माइल जैसे के मैंने इंटरो में भी लिखा है उनकी स्माइल बहुत ही शांदार और लाजवाब है और उमीद करता हूं आपको यह इंटर्वी बहुत पसंद आएगा क्योंकि उनसे आपको सीखने को बहुत कुछ मिलेगा उनकी बातों से उनकी एक उनकी स्थिकती हूं जब लिखती। First of all, कैसे आप rj बने व जर्मी के बारे मता हो, क्या सोचती इसके पीछे ने के बिछे हैं? R.J. मैं कैसे बनी? I started around in 2011. and it was not planned. मैंने MBA किया हुआ था and उसकी जॉब मैंने शुरू कर दी थी बट मैं टिक नहीं पाई वहाँ पे क्योंकि बताने, it was not my cup of tea वहाँ पे जाके फिर salary लिए बिना वहाँ से भाग गई थी उतना में तंग आच चुकी थी के मैं यार एक table पे बैट के काम नहीं कर सकती ऐसा मुझे लग रहा था So I was thinking to do I was thinking to do some course you know, पड़ाई बड़ाई कर लेती हूं interior decorating or something, I don't know लेकिन फिर some friends suggested that internship होती है राइडियो में if you are free right now, you're absolutely free right now so internship जोई जोई और इंटर्शिप जोईरली 6-8 माईने की होती है लेकिन you know, बता नही मेरे में कुछ दिखा होग अन लोगो को और मेरा लग काम कर गया होगा लेकिन I was just an intern for 20 days and they got me on roll and बस तब से अभी तक टिकी हुई हूँ और बता चाचा चुका है कि this is absolutely my cup of tea with ginger राइड, राइड, पर्फेक कुप अफ टी जब स्टार्ट किया, अब लगा आप अन रोल पर आएड, आपको लगा था कि इतना ज़ादा support इतना ज़ादा लोग आपको follow करेंगे इतना ज़ादा आपको प्यार मिलेगा लोग उसे यसा आपको मिल रहा है नहीं यार, नहीं यार, बिलकुल नहीं लगा था actually पता ही नहीं था I was not a listener, radio listener मैं थी ही नहीं तो मुझे पता ही नहीं था क्योंके कैसे होगा यह सब और मुझे क्या करना होगा I just went on normal, like natural way क्या हुआ कि दीरे दीरे मुझे पता ही नहीं चला कि कब ऐसे लोग प्यार करने लगे थोड़ा सा फेम आने लगे, लोग पहचानने लगे और कभी-कभी तो ऐसा होता था विन I was new, एक-दो साल हुए थे तो new ही बोलते हो उनको क्योंके अभी तो 9-10 साल हो गया जाती थी और, so it was very much new, very much surprising for me और बहुत चरिश भी करती थी मैं I'm touchwood के वो इतना प्यार मिला और लोग accept किया क्योंकि हरेक काफी सारे लोग इस फील्ड में है हरेक को इतना प्यार नहीं मिलता, so lucky enough और लोग पता नहीं प्यार करता है, तो प्यार अलगता है राइब, कि इतना प्यार मिलता है, लोगों से प्यार तो मिलता ही हमेशा का जाता है, Shansu Almanium हम बोलते हैं कि जतने जादा चाहने वाले, उतनी जादा ना चाहने वाले भी है ट्रोलर्श जैंसे कहते हैं कि उनके साथ सामना होते है तो आप क्या उसको दिली कर लेते हैं आपकी भी आप अवाइड करते हो कि ठीक है बोल जो बोल रहा बोलने तो मुझे फरक नहीं बढ़ता हुआ हाँ भाई साब जैसे प्यार करने वाले बहुत हैं वैसे हैटर्स भी होते ही है सब्सक्राइड करते हैं तो हैं अब लोग नहीं कर रहे हैं लोग मुझे पर हाँ ट्रोलर्स हैं मतलब अभी रीसंट ही मैं आपको किसा सुना हूँ तो एक इविंट हम लोगों ने और अर्गनाइस की थी और आपको देर पर आपको पता हैं तो दिस करते हैं लोग मतलब कि कुसी और को नीचा दिखा के आप फेमस होते हैं जैसे की एक रफतार का केस हम ले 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 लेकिन क्या हुआ कि वहां पर उन लोगों ने मेर पर पूरा गाना बनाया और उन लोगों ने ट्राइट टू गेत अटेंशन क्योंकि वह सोशल मीडिया पर भी उन लोगों ने उनका ग्रूप जो 30-40 जनों का था So, they just started putting stories and they started doing lives and they started making videos and posting it and tagging me everywhere. So, I just you know, I got affected for a day or two Lekin उसके बाद मैंने सारे के सारे मेरे पूरा मैं फोन खोलते थी और उपर mentions लिखे होते हैं जो भी story में आपको tag करते हैं So, 60, 70, 80, रोज दूसरे दिन खोलू तो 100 के उपर मैंने इतने यार मतलब इतने mentions कर रहें 2-4 बार, 2-4 दिन तक मैंने वो चेक किया फिर मैंने चेक करना भी बन कर दिया And then I decided not to give a damn at all Or मैं जनरली ऐसे ही करते हूँ कि, हाँ, मैं इग्नोर कर देती हूँ So, क्या होता है कि मुझे भी affect नहीं करता पर आप गुछराथी में बुलता है, वो जाडी चामडी नथी जाओ तो वांदो नथी आओ So, thick-skinned मैं हो चुकी हूँ, मैं इग्नोर कर सकते हूँ बहुत अच्छी तरीके से And I think that, I don't react नहीं करती क्योंकि कुछ comments ऐसी आती है, तो मैं delete करके block कर देती हूँ So, I prefer to ignore it. Right. And now, you are a lot of people who love you, you are a lot of people who love you. So, you are a lot more focused on that. So, when we become a personality, a public figure, people who want people, So, everyone who is a public figure, He tries to make a change in society. But your case is a little different, And that's why I will say that You are a lot of people who love you, So, when you try to make a change in society, You are a lot of people who love you. Like, you are a Plastic Bharat Chowdow, Or a voting awareness. I will talk about Plastic Bharat Chowdow, Specifically in that case. In that case, you are a lot of people who love you. Thank you. Thank you. Thank you, Vakashirwar. Thank you. Thank you. Thank you. प्लास्टिक ने पदू चमा कही रूज है, यह नहीते हैं, भारो, नाट पढ़नों, भारो जाए, ड्रेम आता हूँ एक यहूज्ग है, वह नहीं गाता है कहा है राटूंट वा नहीं गाता है, सुझता शाठा, बहुरत में प्राजट मुच्न एक जिए कथवार हैं, गुछ नहीं परंद कहीं होता है, 10 minutes के अंदर आप रिविजिट करो वहां पर कच्रा हो जाता है, वैसी जगह पर मैं जाती थी और क्रीन कर थी लेकर मुझे लगा कि यार उतना इफेक्टिव नहीं लग रहा है, मनदब ठीक है मैं साफ करके जाते हूं वहां पर लोग क्या होगा कि ठीक है वह साफ करके गए है ठीक है कल भी आय जाएंगे, ऐसा casual ले ले लेते थे फिर यार कुछ सोचा कि कुछ डिफरेंट करते हैं जो अपील कर जाएंगे लोगों के दिमाग में अट-लीस्ट वो रिमार्क रहे या फिर कुछ नोटिस करें लोग सो यह प्लास्टिक भारत छोडवाला आइडेया किया और उसमें ऐसा आइडेया जिसमें मुझे जेल में रहना था वो जेल बनी ती और वरीबडी वेड़ेया में अट-ईड़क यार यह एक तो लड़की है और वहां पे खुले में रहना है खुली जेल रहेगी और पता नहीं कब तक रहना है क्योंकि मैं ऐसा बोला था कि पांसों किलो प्लास को प्रश्कोर के ज़रूरत है. वैसे मैं प्लास्टिक एकटा भी करना चाहती थी और लोगों को इतना वो महसूस हो कि कोई कर रहा है इतना या तो फिर इतना दिमाग में ऐसा चप जाए कि ओके प्लास्टिक के लिए किसी ने इतना किया था, let's not throw it somewhere, कि यह हामफूल कुछ ज्यादा ही होगा. तो खाली इतना नोटिस कर जाए लोग को दिमाग में चाप हो जाए वही मेरे लिए काफी था तो पांसो किलो प्लास्टिक की रामे में बैठी एक दिन तो ठीक ठाक किलो आ गए फिर मैंने सोचा कि यह बहुत लंबा कटने वाला है तो पड़े और तो क्या त娃 तब तक लेकिन थे दू दिन हो गये और दूसरे दिन ही एक ही साथ में प्लास्टिक आने लगा, आने लगा, आने लगा, रो सो सुप्राइज़, फिर क्या हुआ पांसो किलो प्लास्टिक दूसरे दिन एंड में ही हो गए थे, फिर मैंने सुचा किया ठीक है, अब तो और भी आरे हैं लोग, तो अब मैं खुशी से रह लेती हूँ, अल्मॉस्ट दिन तो हो गए थे, 72 आस मुझे करने का मैंने सुचा कि ठीक, 72 आस मुझे करी लेते हैं और बैठते हैं, फिर भी बहुत अच्छा सपोट रहा है, और 25 किलों तक प्लास्टिक मैंने जमा किया, तो इक अटा किया, तो यह, रिस्पॉंस बहुत प्यारा रहा, तो के अलावा भी काफी सारी चीज़ेसे कि आपने मूला उसके पहले कौंसा बोला था हाँ, वोटिंग अवरनेस वाला था, फिर मैंने तबूस पर काम किया हैं, जैसे कि पीरियद के तबूस हैं, सो विमिन डाइरीज कर के किया था, सो ऐसे सब कुछ नकुछ मैं करती रहे यदे में पार करता कि आपको बौलाएम, कोई कि यथा कि गाउं करता ही पार में लगे सब्सक्राइज करता है अगर उस टॉपिक पर बात करें, तो लोग खुलते हैं जैसे कि मैंने नोटिस किया जब मैंने विमन डाइरी और पीरियद किया कि मैंने, तभी क्या था कि it was very very much new वो छूने का नहीं और नीचे सोने का यह सब हम सोच रहे हैं कि यार अभी कहा है यह सब लेकिन है, अभी भी, लोग पेपर्स या रेत यूज करते हैं in place of sanitary napkins So, there are people who have such a mannyatah, dharane waale या फिर, जो PEDS ना-afford करने waale, या फिर believe नहीं करते हैं So, जब मैंने बात करनी शुरू कि it was risky क्योंकि ऐसा लगता था कि लोग खुलेंगे, बोलेंगे इसके बारे में या नहीं बोलेंगे लेकिन जब मना शुरू किया, लोग comfortable होने लगे ऐसे कही ओरते बाहर आई कि जो अपने गर के रिवाजों के कू रिवाजों के बारे में बात करने लगी कई ऐसे मर्द बहर आये कि जो जिनकी मानियता है ऐसी थी कि यार मेरी बीवी पीरेट्स में होती है तो यार मेरा frustration because i cannot make love to her, I get frustrated और मैं उस पर अपना अंगर निकालता हूं, को मारता हूं, मैं इसको पने माई के भेज़ देता हूं, मुझे इर्रिटेशन होता है यह पांच दिन ऐसे ऐसे confessions बाहर आए ऐसे लोग खुले उस TOPIK बारे में कि ऐसा लगा कि यार ऐसे TOPIK से में चेड़े चाहिए कि बीच में मैं जैसे सुसाइट के बारे में बात करना शुरू किया था जब नीट की एक्जाम थी और उसमें रिजल्स आये थे और स्टुडेंस जो थे टीनेजर्स थे या फिर सुडेंस थे वो लोग सुसाइट करने लगे थे तो मैंने खाली प्लेटफॉर्म एक बार कमफर्टिबल लेवल वो जोन खोला उसके बारे में बात मैंने चर्चाहि करना शुरू किया तो लोग आने लगे कि यार मुझे लोग मुझे यादे कि वीडियो और फोटोस बेच दे थे जस डोंट रिवील माइ नेम और इस वाने शेर इट विव यू कि यह मैंने कट किया है और मेरी गर्ल्फरेंट मुझे तीन बार छोड के गई है और यह मैरी स्टोरी है मैं भी अभी ऑस्पितलाइज हू और मेरे पे ग्लुकोस चड़ रहा है अभी सो एसे सब कन्फेशन्स मेरे पास आते रहते हैं तो इसलिए मैं सोच कि हूँ मुझे हिमत मिलती है कि यार अगर मैं लोगों तक पहच रही हूँ तो मुझे ऐसे टॉपिक्स छेड लेने चाहिए So I'm planning, I'm planning कि मैं आगे भी अभी anti-stress, क्योंकि अभी सुषान्त का वो चैप्टर गुला उसके बाद Yeah, सुषान्त का जो केस हुआ, दुखद, घटना जो गटी, उसके बाद काफी सारे लोग उससे प्रेरित हुए कि भाई, अपन भी गला गोट लेते हैं खुद का, काफी सारे केसिस बढ़ने लगे So I'm thinking, anti-stress, anti-depression, anti-sucide campaign उठाओं और उसके बारे में बात करूं, I'm just planning So soon अगर हम fun question की बात करें, तो जैसे के, आभा का अर्ज है, तो क्या, बस randomly आयाता है दिमाग में तो, share कर लेते हो अगर हम पर जोड़ा जोड़ा करो, तोड़ा गर पे भी द्यान दो, बोलती बहुत ज्यादा हो, सर चुबबी रहा करो औरत होकर इतना जोर से हस्ती हो, थोड़ी से शरम तो किया करो इन सब बातों का, बस एक ही जवाब देना, मैं जैसी हूँ, मैं बढ़िया हूँ आँ, actually क्या हुआ कि नाम मुझे अच्छा लगा, मैं ऐसे टू-Liner और मुझे अच्छे लगते लगते हैं लिखती कम हूँ, लेकिन मैं रीड करती हूँ कही सारे टाम और मुझे अगर रिलेट करें या फिर मुझे लगे कि यह कही सारे लोगों को रिलेट कर सकता है, तो मैं उसे बोल के रग देती हूं, फिर वो इस्टबलेश होने लगा की ओके अबाकार्स मैंने नाम दिया, मुझे अच्छा भी लगा, यार नाम से राइम हो रहा है और अच्छा भी लग रहा है और वो उसे रिकॉल रहा और मैं जो भी भी आस्क मी क्वेशन वाला फीचर डाल आफे लोगों को ंहां ारक लोगों का भी खेल अच्छा लगीह, अऐ नाम थे ल्ग उत खशय लगीह, मैं पड़नी व मुझेपस का लगए сам लेगेर लगगेन सिन नाम किसा मेरी गली में ऑला गाना च्छा भाना लोग लग medi… मेरी गली में वाला गाना ब Seriously…. हो आप ते इसके अज्डियए भी से हाँ, इसके अगर फून की अगारी से ते पुरानी पुरानी चीज़ और परसनल चीज़ केंग परना पर्सनल चीज़ किया है और अगर आप परसनल टच दो लोग ज़्यादा कानेक करते हैं मैं पहले से मेरी कोशिश से रही है कि मैं थोड़ा सा जैसे में ओनर ऐसा ना लगना चाहिए लोगों को कि ओनर कुछ अलग व्यक्ति है और और जब उसको मिले तो कुछ अलगी व्यक्ति यह मतलब यह तो नहीं है जिन को रडियो पे सुनते हैं तो मैं दोनों को थोड़ा सा, you know, justify या balance करना मैं परसंद करती हूँ तो मैं जैसी यहां पर सुनने को मिलूंगी, मेरे वीडियो भी वैसे होंगे, मेरे स्टोरीज भी होगी, मैं ओनर भी ऐसा होगी कि थोड़ा थोड़ा, obviously, कोई परसंद चीज हम अलग रखते हैं, परसंद लाइफ, लेकिन फिर भी मैं कोशिश करती हूँ कि वो थोड़ा परसंद तच दूँ कि मैं ऐसी हूँ तो मैंने गैलरी अपनी पूरा नी निकाल निकाल के उसमें से वीडियो और फिर मेरी पूरसंद लाइफ की कुछ भी चीज़े और पूरा नी चीज़े तो वह थोड़ा थी, तो वो उसका था आपने बहुत इंटरव्यू लिया हूँगे, आपने बहुत लोगों से मिले, आपने रेडियो पे लिये, पेस तो फेस भी कैसे तेलिबिटी से मिले हूँआ, तो कोई ऐसे दो फन इंटरव्यू या, आपको याद हो कि हाँ, ये मुझे याद रहेंगी पूरी जिंदगी, कि इन दो से में मिली को मजा है, अम, मिले के अगर बात करूँ थो, इम्रानाश्मी के साथ मैंने इंटरव्यू किया था, और मैंने सोचा नही था, अचुली, बहुत उट जब था, तो मुझे अइसा लग था, क्योके उनकी एक तो इमेज एसी है, पता नहीं कैसे होंगे, और उनके साथ जो कन्वसेशन रहा, oh my god, मैंने सुझाए तर दसेक्ट मिनट बात कर लेंगे, मतलब कुछ सवाला, तो जब बात्चीश शुरू की तो वो गंटों तक चली, in fact, it was 45 minutes, और एक गंटा शायद हमारा conversation रहा होगा, और बहुत different personality थी, और कई जब मैं celebrity से मिलती थी, अभी तो, मतलब, अभी तो ठीक हो गया है वो, लेकिन पहले क्या था कि नहीं थी, तो ऐसा लगता था कि यार, वो हृतिक रॉषन से मिल रही हूं, तो oh my god, वो हाँ था, और व वेसा होता था, तो हाँ, तब ऐसा लगता था, लेकिन real life में उन लोगों को मिलके भी बहुत comfort level आ जाता है, और प्यारा लगता है, और दूसरा, अगर मैं अपने दूसरी personality मुझे तुरंत ही click हुई, वो अभी मना आतिश कपाड़िया से बात की थी, जब lockdown चल रहा था, Instagram live आतिश कपाड़िया is the writer की, जिन्होंने सारा भाई वसे सारा भाई खिचडी, वो सब direction भी केया है, director-writer of those series, Bab Abhor, Baby और बहुत सारी, ऐसी film में भी है, जैसे की आखे है, जोश है, वो सब उनोंने लिखी है, वो सब उनोंने लिखी है, so he is so damn creative, और इतना मज़ा है था उनसे ब बहुत interesting personality भी है और बहुत creative personality भी है, मुझे काफी surprising लगा कि वो आदमी अकेला, सारे कि सारे characters कर सकता है, मतलब बाबुजी भी कर सकता है, वो हंसा भी कर सकता है, वो सारे कि सारे characters वो विमिक कर सकते हैं, और उनको मैंने, ऐसे मैं चुटकी बजाओ, जैष्ट्री करो, बाब वो कोई भी character पकड लेंगे, सटटटटटटब कर लेंगे character, तो इड़ सो entertaining और मजा आया कि यार लोगो, मतलब काफी creative लोग है कि जो पड़े के पीछे भी है और पड़े के आगे भी है, और परस्नालिटी भी इतने interesting होती है, और प्यारी होती है, तो या कहीं लोग है ऐसे अगर मैं पुछूं कि, अगर हम आरजयाबा से पूछें कि भई ऑफिस छोड़ दें, घर छोड़ दें, आपको एक फन टाइम बोले कि आपका फन टाइम क्या है, आपको एंजॉए कर तो सब कुछ बहुत रशन चोड़के, सब कुछ चोड़के, अगर आपको फन टाइम तब क्या बोलोगे, क्या फन क्या है? मैं अचली, I am a messyl person, मतला मुझे बहुत पयारे लोगों से, मुझे मेरे दोस्त है, पarticular group of friends and few family members, उन लोगों से मिलना बहुत अच्छा लगता है, ताइम पास, उन लोगों के साथ करना, hangout करना बहुत अच्छा लगता है, मैं कुकिं करना अच्छा पसंद करती हूं, और मुझे लोगों को खिलाना भी बहुत अच्छा लगता है, खाली-खाली मैं अगर हूंगी, अगर घर में ही करना हो कुकिंग, तो ठीक है, लेकिन कुछ कर लेंगे, लेकिन अगर मुझे कई सारे लोगों को खिलाना होगा, तो मुझे ज बुलाओंगी डिनर पर लूंच पर या फिर मैं वहां पर उनको दे के जाओंगी कि आर खाले न मैं अधास ते रिए बनाया So yeah, I enjoy cooking, I enjoy drives और ऐसे hangout करना बाते करना बहुत बात उन्हीं हूं मैं So yeah, आपको लगी रहा होगा, आपने पूछा आदा सेकंड के सवाल आदा मिनिट मैं पूरा हो जाएगा लेकिन वह चलता है अदा गंटा मैं तो आपको बहुत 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 I know lockdown मैं बहुत कम resources से हम खुश हो सकते हैं वो मुझे realize हूँ So yeah I mean, we thought that if we don't watch a movie on Friday, it seems like it's all on Saturday night, if we don't go to Saturday night, if we don't go to Saturday night, if we don't go to Sunday, we don't go to the weekend gateway में अगर ना जाए तो बतलब यह अधूरा सा लगेगा या फिर युनो शॉपिंग बहुत सारी अगर नाक करिये यार वो कपड़े नहीं लिये तो वो सब के बिना इतना प्यारा लगा लगा लोग्डाउ में अगर इस वी लोक इंटो इन तो ब्राइटर साइड और पॉजि लेकिन उसके साथ यह सब कम रिसॉर्स से यार मुझे इसा इतना अच्छा लगा यार खाली लुडोग किलने में इना अच्छा लगा था कि आप बात थी मत पूछो मतलब फ्रेंस को इखटा करने का राद को साड़े गारा बजे फोन करने का कि यार चलो आजा हो रूम बना तुझे कोड बेजा है और वहाँ पर चैट करना इतना चोटी-चोटी खुशी आंके यार मतलब इससे पहले मुझे पता ही नहीं था कि यह गेम में इतना मज़ा आता होगा ऐसी भी कोई गेम है उसके अलावा इतना अलग-अलग तुझे świ era । आ अचोटी-चोटी बाते कई सारी series ृपोत अलग इस एक्सप्रोर कर नली अर अभी आदखते भी चैंज होगी है तर बहार कम नकल रहे है और यह सब आदखते the continue हो रही है यह डउपे अज यह बड़ जानेया का मन नहीं कर रहे हैं So we can also cook now very nicely जो यह सब जीजे चेंज हो रही है और वो पॉजिटिव चेंज हुझे दिख रहे हैं मेरे में भी और दूसरों में भी मैं लास्स कोशिन मैं हमेशा अलग पूछता हूं पर आपसे खोड़ा सा अलग पूछ नहा हूं आपकी पॉपुलारिटी लेवल चाट्स कंपेर करो मैं बाकी आर्जेस से यह रहां वेरी हाई अलग कंपेर भी तो आपके ओन एर भी फ्रेंड्स होते हैं जिनको आपको सुन पाते हैं कुछ फैंस आपको देख पाते हैं और उन दौनों को आपको डिलीवर करना पड़ता है तो कितना difficult होता है उस चीज का balance create करना कि जो मुझे सुन रहे हैं और जो मुझे देख रहे हैं उसका balance create करना यार ये अच्छा सवाल था क्यों केडियों पे और डिजिटल पे दोनों पे अलग-अलग या फिर ए फैंस होते हैं लेकिन डिलिवरी अलग-अलग होती है और दोनों को मैनेज करना डिफिकल्ट हो जाता है कही ताइम जैसे कि मैंने चैट शो पूरा किया था चैट सीरीज की थी पूरी नवरात्री में सिंगर्स के साथ फोक्सिंगर्स के साथ तो अब क्या था कि वो इट वस ओन डिजिटल प्लैटफॉर्म लेकिन उसको अनेर में पूरा नहीं ले जासे थी वो मस्ती वो एक्स्प्रेशन वो चैट वो लेंथ पर अग्सापल उसको अधे गंटे का या अधे गंटे का शोगा वो एक एपिसोड होगा तो मैं ओनेर वी हैव लिमिटेशन ओफ बीग ओनेर यहीं लेंदेघ गवेशन पाता हैं। वो थी गवासे में अधेशन आजंण टैटिय्टिफार नहीं करकूताहि अपेशन आई हैं। दोसीति वसीती क्या है अ करते हैं। शीता ऐवरी का सरी दोगां ऑनेर आघू तो इंडस्ट्री, रिडियो इंडस्री में भी ऐसी ही दफिकल्ट दोर से हम गुजर रहे हैं जो इस नाजुब दोर में सब कुछ वैसे बैलनस करना पड़ धा है, डिजिटल पे भी फोकस करना पड़ आ पड़ता है अधिकल्ड बता है कि भई आभा कार्ज मैं कभी वहां पे ओनेर रीडियो पे भी करूँ और डिजिटल पे भी करूँ और डिजिटल पे मैं फोटो सीरीज या फोटो शुट या ऐसे कुछ मुझे पसंद आता है वो सब मैं करती रहती हूं मसाला डालती रहती हूं जैसे कि fans को या फिर followers को थोड़ा सा इस डेली रुटीन में इस हेक्टिक स्किडिूल में उनको मुस्कान मिलती रहे पहुँ से लोग जो हम जो हम आपको डाल को शुन रहे होते हैं यार यह बात तो आपको मैं बतना चाहूंगी पहले तो एक यह मान जाता है बहुत वह बोलती है रजे बन सकती है एक यह है कि आप कहीं पर जाओ तुम जो इसे रेडियो पर बोलती है वह इसे बोल के दिखाओ ना यह एक बहुत बड़ा इस्यू है हमारे साथ तो I am absolutely sure every Arjam must be facing the same तो आप अच्छा मैं ऐसा बोलूँगी कि शारुख खानगर आए तो कोई भी आए नमाज अ-दिन सिदिकी आए तो क्या आप उसको मिलोगे और ऐसा बोलोगे कि आप ज़रा acting करके दिखाओ ना तो कैसे होगा एक बार, I would just, अभी यादा है मेरको, I would just want to share one experience, मैं एक शादी में गई थी, relative की, तो, ऐसे शादियों में भी बहुत होता है, यार, हम तो शादी एंजोई करने जाते हैं, लेकिन वो लोग लोग स्टेज पर चड़ा देते हैं, या तो फिर आसपास के लोग हो, तो पूरा इकटा हो जाते हैं, और तू रेडियों पर बोलती हैं, आवसे बहुत के दिखा, तो, ऐसा मेरे साथ हुआ था, मैं एक शादी में गई थी और वहां पर वो लोग बहुत excited हो गयते हैं, आप आप्सलोटली एप्य विद आप्यून के इसा, मतलब ऐसी excitement हैं, और लोगों वैसा चानना अचा लगता हैं, लेकिन यार यह क्षमखष होती हैं, तो वहांपर क्या हुआ कि तुम कुछ बोलके दिखाओ, बोलके दिखाओ चल रहा था। मैं आपका बोल के दिखाऊंगी जैसे रेडियो के बोलती हो लेकिन रुकी है वी तो फंक्षन चल रहा है तो पता निए उनमें से कोई उत्राही होगा और रिलेटिव होगा जिनकी शादी हो रहे थी उन्होंने वे पता हो तो आपको दुला दुलान ओर अदम पंडीजी उते, अभी क्या ट्रेंड िकि मैं बचारे को भी शादी करनी है जो भी नवस्नेस काष्मकष के बीच है वो लोग अधर जाए उदर जाए उदर जाए अब फेरे फरने और जाना होगा जल्दी से अब मेर को कहा चड़ा दिया पिर मैंने बोला और उसके बाद उसकी शादी कांटीन हुई मैंने बुला यार ने बठेगे इटोपिक य। है और जा प्राइटेड ठेटाएं पड़ य। छोल बोल करता। ढमिन एड़ाटेड भादे़ा जैसे कि मैं सुबह साथ से बारा खा हुँ तो अभी आपको पता होगा कि रात को रिलीज हुआ कुछ स्टेटमेंट या फिर सुबह कुछ और इ आपड़ेगी आने वाले हैं, सुबह आट बजे दस बजे, तो मेरा शोव बारा बजे तक चलता है, तो सब कुछ रुक के, या फिर शेर मार्चेट इपर उगया, तो इसे बोलोगे, या पैसा बोलोगे, आपका बम्ही बढ़ेटे करना पड़ेगा, इसके साथ आपका मूद माइन नहीं रखता आपका मूद हो, आपका मूद नहीं हो you have to smile and you have to make other people smile या फिर आपको अपना खुद का पॉरसनल मूद है वो हावी नहीं होने देना है उसमें भी मैं एग्सामपल ऐसा दोंगे के मेरा एक बहुती नस्दीक का फ्रेंड था जिसको cancer था I was only 21 years old or something and he was just 20 or something very young मुझे याद है मैं शो कर रहे थी तब दुपर का और मेरे को news आई के he's no more and मेरा live show चल रहा था I could not handle myself because he was very close to me and तब ऐसी एज थी के handle कर पाना was difficult मेरे एकाज साल हुए होंगे रेडियो पे एक दो साल हुए होंगे and I had to do live show मेरा mic on होता था मैं कुछ Bollywood की, कुछ हसी वाली कुछ तभी जो भी चल रहा होगा trending वो बात करती थी mic off होंगे मैं रोती थी मेरे ऐसे आसू जाते थे so it was very difficult I mean it is very difficult के आप अपने mood swings को handle करो लड़किया है mood swings कभी भी आजाती है I mean आजाते है so yeah it is आपको लगता है कि इसको खाली बोलना ही है लेकिन एक मिनिट में आपको एफर दो मिनिट में आपको जो भी आप कहना चाहो with your opinion and with everything आप पूरा सार एक दो मिनिट में कैसे बोलते हो वो खाली एक बार बोलके दिखा सकते है so yeah it is not that easy जितना दिखता है right लोग जो देखें उनको समझ आजाए आपकी आजे चार गंटे बोलते हैं पेचे कितनी मैनत होती है yeah यार वो बहुत ज्यादा homework करना पड़ता है thanks a lot आपने ताइम निकाला मैं अजे शेयर करना अच्छा लगता है you know युन कभी ज़ेश व्यक्र้म Ayure कि कोई points होते है वहां पूईस्षी किसी बफ़हा बोढता है वो पूईस्षी दबाय तो उन निकले हो नया ही होता है क्योंकि वह दूण जयजा तो ढूबिश ऐसे शे मतंशा कbrachtवन कि अपना हुआ रिज पर्सपेक्टिव मे होगा कि पर एक पर सुटा साथ सी चाइज लिए साइटीमे तो आप टो कांसी चैंज ला रहे हो अरेडी साइटीमे कोई आप छला है रहे हो बहुत अच्छी पाफ है तो बहुत हैट्स ओफ तो यू कि आप कर पा रहे हो और लोग का सपोर्ट आपको है पैन आपके फॉलोइइं आपकी है बहुत अच्छी और अपकी आपको दुबारा बात कर पाएं और थैंक्स लॉट आज के लिए बहुत बहुत थैंक्यू मैं जागें तो अब ही मेरा दिन बन गया है और अब ही कुछ नया प्लान करती हूँ अब ही मीटिंग अगरा है तो वहाँ पे जाती हूँ और कुछ नई एनर्जी की साथ जाती हूँ थैंक्यू सो मच उमीद करता हूँ आपको यह इंटर्वीव पसंदाया होगा और आपने बहुत कोछ सीखा भी होगा क्योंकि यह एक ऐसे इनसान के साथ हमने चैट की थी जो के अल्रेडी सोसाइटी में चेंजिस ला रहे हैं जैसे उन्टर्वीव में हुने बात करी और उमीद करता हूँ कि आप सब भी कोशिश करेंगे कि आप लोग भी सोसाइटी में कोई चेंज ला पाएं मैं फिर आऊँगा और जल्ड आऊँगा एक नए इंटर्वी के साथ और एक नए आरजे के साथ ठैंक्स अलोट